अबरीवन वेलकम बैक टू माई चैनल दोस्तों आज बात करने जालो में एक बहुत ही दिगज कंपनी जो की रीटेल सेग्मेंट को बिलॉंग करती है और जब से लिस्ट हुई जैसा धुआधार पैसा इसने बना के दिया निवेशकों को लॉंग टम के लिए यह स्टॉक बह करते रही है आप अब आ चुके हैं बहुत ही लाजवाब तेजी आज के दिन दोस्तों स्टॉक के अंदर बनती नजर आई है और निवेशकों को लगा तार अच्छा पैसा बनाके देता चला जा रहा है ब्यस्टे ने सी दोनों में इसका स्टॉक लिस्ट हुआ था शांदा इसका जो लो था दोस्तों वो 422 रुपय का स्टॉक ने हिट किया है तो लगातार लाजवाब स्टॉक के अंदर तेजी बनती देखने को मिल लाई है दोस्तों तो दोस्तों गिरावट में इस स्टॉक को आप बिलकुल एड कर सकते हैं और लगातार निवेशकों को इसने ब आप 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 दोस्तों ने असी पर आज मतलब 21 जनवरी को 7,728 पर जाके क्लोज हुआ है वाल्यूम करीब 51,000 माप के जहें पांच लाग 11,704 से अरके रहें जो कि सांदार वाल्यूम के साद इसने आज ब्रेक आउट दिया था बावन वीक लो की बात के तो ग्यारा स 202 रुपए, 834 रुपए का ओल्यूम हाई है जो की 52 भी हाई है और दोस्तों हाई हो लो का जो डिफरेंस आप देखने करीब-करीब 8 गुने का अंतर देखने को मिला है तो लाजवाब कंपनी है लाउंग टम के पॉइंट आप वी से एड करिए तो बंपर पैसा आप लाजवाब कंपनी है गिरावट में एड करिए पंदरा हजार का लेबल इसमें आपको देखने को मिलेगा अगले साल मैं आपको पक्का बता रहा हूं तो आप हर गिरावट में स्टॉक को ध्यान में रखिए सेर होल्डिंग पैटन समझतें इसका लगातार बाइंग हो रह यह सेप्टेंबर क्वाटर का डीटेल है तो जो प्रेमोटर होल्डिंग है लगबग बावन परसेंट है FII की होल्डिंग 21.67% की है Mutual Fund की होल्डिंग की बात करें तो 4.33% इंस्वरेंस कंपनी की होल्डिंग अगर बात करें तो 0.31% का स्टेक है Non-institution Investor 20.6% की होल्डिंग रखते हैं अदर के पास दोस्तों 0.61% की होल्डिंग हो है अदर DII के आदिआ आप बात करेंगे तो करीब-करीब आधे परसंट की स्टेक देखने को मिल लई है इंडिया मार्ट के स्टॉक में तो इस स्टॉक को गिरावर्ट में अपने पोर्ट्फोलियू में एड करना बिलकुल मत भूलिए शांदार स्टॉक है लॉंग टम के पॉइंट आव व्यू से मैजोर्टी सेर होल्डर जो हैं स्टॉक के वो प्रमोटर हैं प्लेच मोटर होल्डिंग नहीं मतलब गिर भी रखे सेर की समझते नहीं है मूचल फंट की 13 स्कीम का पैसा है 4.33% FII की दोस्तों 124 स्कीम ने 21.67% की होल्डिंग बना रखे है प्रमोटर विथ हाइस होल्डिंग जो हैं 29.64% का स्टेक रखते हैं हाइस पब्लिक सेर होल्डर दोस्तों 5.25% की होल्डिंग और आप हम जैसे जो रिटेल निवेशक हैं वो 12.18% की होल्डिंग इंडिया मार्ट इंटरमेश के स्टॉक में दोस्तों बना के रखे हुए हैं तो इस स्टॉक को आप गिरावट में एड कीजिए मैं आपको सिवरली बता लाओ कि नेक्स्ट यर इसका टार्गेट 15,000 का है तो आप इसे जरूर एड कीजिए बहुत ही तगड़ा प्रोफिटेविल बिजनेस है इसका और लगाता निवेशकों को अच्छा पैसा खमा के देती चली जा रहे है चली चलेंगे स्टॉक की रिटन की प्रोफाइल देखते हैं अभी तक कैसा रिटन दिया निवेशकों को दोस्तों इंडिया माइट इंटर मेंस स्टॉक की रिटन की प्रोफाइल आपके सामने आ चुकी है शांदार तेजी आज बनी बिएसी में लगबग पॉने 6% है मासकी 5.5% की हफते बर में 5.81% डाउन है बात करें महीने बर की तो 35.60% की रिटन तीन महीने के अंदर 56% से यादा चला है छे महीने के अदिया आप बात करें तो 258% की रिटन 2021 की सुरुआज से अब तक लगबग 20.5% मादब 20.5% की रिटन और एक साल के अंदर 270% के दिगज रिटन ये स्टॉक प्रोवाइट कर चुका है निवेशकों को तो गिरावट का मौके में इसे स्टॉक को जरूर एट कीजिए और जो भी सेल लेना मेरे बताए द्वारा उसे लांग टम के पॉइंट ऑफ वी से जरूर रखिएगा तब ही आप अच्छा मुनाफ़ा कमा पाएंगे तो इंडिया मारे डेटा में इसमें आज शांदार तेजी रही जैसा आप देख रहे हैं स्क्रीन पर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना दोस्तों चैनल पर पहली बार है तो सस्काइब करना मत भूले थैंक्यू फो वाचिंग